एक लड़ाई आज़ादी से पहले थी, एक अब है आज़ादी के 75 साल मनाने पर। उस समय अंग्रेजों से छुटकारा पाना था, अब अंग्रेजों वाली सोच रखने वालों से छुटकारा पाना है। लेकिन जब मैं समाचार पत्र की या न्यूज़ की बात करता हूं, एक तो है क्वालिटी न्यूज़, जो मेरे सारे टीवी चैनल वाले सामने खड़े हैं या समाचार पत्र वाले, आप दिन रात एक करके पसीना बहाते हो, सच्ची खबर जन जन तक पहुंचाने का प्रयास करते हो, पर कुछ लोग न्यूज़ के नाम पर फेक न्यूज़ बेचने का काम करते हैं और वो फेक न्यूज़ बहुत सारा नुकसान करती है, देश का भी, व्यक्ति का भी, समाज का भी, सरकार का भी। और इस फेक न्यूज़ पर नकेल कसने के लिए भारत सरकार के PIB ने fact check unit बनाया है, जो भारत सरकार से जुड़ी हुई खबरों को बताता है कि सत्य है या झूठ है। लेकिन ऐसी बहुत सारी खबरें आपने देखा होगा, कोविड-19 पेंडेमिक के समय भी ऐसी खबरें चलती थी कि जैसे अस्पताल में बेड नहीं है, तो लोग अपना पैसा लेके पहुंच जाते थे पहले बेड बुक कराने के लिए, लेकिन जिसको जरूरत थी उसको बेड नहीं मिल पाता था। ऑक्सीजन सिलेंडर की कमी बताते थे और ऑक्सीजन सिलेंडर लोग घरों पर रोक के रख लेते थे। ना जाने कितने लोगों की जान चले गई। ये पेंडेमिक नहीं, ये इन्फोडेमिक था, जो झूठी खबरों के प्रचार प्रसार से ना जाने दुनिया भर में लाखों लोगों की जानें लेने का काम किया। तो मेरा निवेदन ये रहेगा कि फेक न्यूज़ पर जितनी ज़्यादा से ज़्यादा रोक लगे वो होनी चाहिए, लेकिन आप लोग भी कोई भी खबर आपके पास आए बगैर जाने उसको फॉरवर्ड मत कीजिए, ना जाने आप ही फेक न्यूज़ को आगे बढ़ा दो, तो उस पर थोड़ा कंट्रोल करना है। ऐसे ही हम लोगों ने रीजनल लैंग्वेजेस को बहुत बढ़ावा दिया है। भारत सरकार का जैसे कोई निर्णय होता है, हम उसको अलग अलग भाषाओं में प्रेस रिलीज करते हैं, सोशल मीडिया के माध्यम से उसको जन जन तक पहुंचाने का काम करते हैं और अलग अलग राज्यों के जो समाचार पत्र हैं, जैसे Prajatantra भी उसको यहाँ पर कोने कोने तक पहुंचाने का कार्य करता है। But in a technology driven world, I'll say, many say it's a challenge, but I see this as an opportunity where you can use the technology to reach out to those Who you are unable to reach through the printed copy, online you can send your newspaper to those who are living in other parts of the country, not in Odisha but in other states and also abroad. तो जो देश के कोने कोने में, विदेशों में भी कोई उड़िया समाज के लोग हैं, अगर Prajatantra चाहे तो ऑनलाइन अखबार के माध्यम से उन तक भी अपनी खबर पहुंचा सकता है।
ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲା, ତେବେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ।